वीडियो को शुरू करने के पहले हम आपको बताना चाहेंगे यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत इस लाल सब्सक्राइब बटन को प्रेस करकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें यदि आप इस बे नमस्कार दोस्तों कैसे हुआ आज माँआपके लेकर आये हैं पीसे में निकल फर्थे के बारे में पबलीक सर्विस कमिशन में हाली में ही सबसे बड़ी भरती निकली है जो कि 9,350 पोश्ट से भी अधिक पोश्ट के वेकिन्जी है और इस पुश्ट को यदे आपको कर सकते हो 만들어 जो कि पब्लिक सर्विस कमिशन में हो रही है तो देखा जाए यह जो वेकंक्सी है इस पोस्ट को आपको अपलाब करना है जो कि जुनियर पंचाइज सेकरेटर के पोस्ट के लिए हो रही है तो आपको minimum graduate pass होना जरूरी है और post graduate pass उमेदवार भी इस post को apply कर सकते है age limit जो है यहाँ पर 18 से 39 years है याने अधिक तम 39 years के जो उमेदवार है इस post को apply कर सकते है प्रतिमा आपको वेतनिया पर अच्छा कासा मिल जागा जो की 15,000 से अधिक है grade पर आपको as per rules मिल जाएगी याने organization याने PSE के rules के आधार पर आपको यहाँ पर grade पर और pay scale मिल जाएगा age limit है पर जैसे हमने कहा 18 to 39 years है अब हम देखेंगे कि PDF में क्या जानकरी मिल रही है तो आप यहाँ पर देख सकते हो जो vacancy है इसे यदि आप apply करते हो और select हो जाते हो तो आपकी posting तेलंग गना में होगी तो हमारे जो भी उमिदवार तेलंग गना से है या तेलंग गना में जवब पाना चाहते है इस post को तुरंद apply करिएगा apply करने के लिए आपको minimum degree pass होना ज़रूरी है minimum age limit है 18 साल और maximum 39 years के उमिदवार इस post को apply कर सकते है age relaxation यहाँ पर applicable है SCST और BC category candidates के लिए तीन साल पात साल का age relaxation है ex-arrustment candidates के लिए तीन साल का age relaxation यहाँ पर दिया गया है physically handicap candidates के लिए 10 साल का age relaxation है और तेलंग गना स्टेट गर्मेंट employees accept employees of TSRTC, corporation and municipalities उनके लिए पात साल का age relaxation है application fee आपको यहाँ पर भरनी है जो की 800 रुपए है SCST और BC category candidates तथा PH और ex-servicemen candidates के लिए application fee है 400 रुपए और examination fee है BC category candidates के लिए 800 रुपी अप्लिकेशन फी है mode of payment जो है आप net banking, credit card, debit card के दवारा भी application fee भर सकते हो scheme of examination यहाँ पर दी गई है तो paper 1 और paper 2 आपका यहाँ पर होने वाला है 100-100 marks के लिए 100 questions पूचे जाएंगे और time आपको मिलेगा 120 minutes याने देखा जाए तो दो घंटे की एक-एक examination यहाँ पर होने वाली है question paper तेलगू, English और उर्दु में होगा job description के बार में जानकर यहाँ पर बताए गई है वेतन के बार में जैसे हमने कहा कि 15,000 आपको यहाँ प्रतिमाह वेतन मिलेगा apply कैसे करना है उसके बार में भी आपको guidelines बताए गई है तो सबसे पहले आपको official website पर जाना है register करना है और अप्लिकेशन अप्लिकेशन जैसे आप उनके डीटल फील करता है उसके बाद आपको payment प्रोसेस कर देना है debit card, credit card, net banking के द्वारा और after paying the fee, after filling the entire application from PDF अप्लिकेशन वी जनरेट अन्टेंड पर्टिकलर फॉर्निश्ट बाए तो कुछ इस तरीके से आप इस पोस्ट को apply कर सकते हो बहुत अच्छी वेकेंसी है तेलंगाना स्टेट में हो रही है और बड़े पैमाने पर भरती हो रहे है यह वीडियो आपको पसंद आई है तो like जरू करेगा कोकि आपके like से हमें पता चलता है वीडियो पसंद आपको आई है नहीं जरूर like करेगा आपके साथ मिलेंगे ऐसे किसी और वीडियो में इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद